हाई दोच्टों कैसे हैं आप तो आपका स्वाइब करता हूं फिस एक्सलवल की दुनिया में तो आज हमारा फोकस होता दे है रिमूव डूपलिकेट्स तो आज हम जानेंगे किस तरीके से किसी भी डूपलिकेट एंट्री को रिमूव किया जाता है तो अभी हम यहां पर डेक्नेशन लिख रहे हैं इसकी वी किन यूज रिमूव डूपलिकेट ऑप्शन तो रिमूव एनी डूपलिकेट डाटा फ्रॉम आवर एंटायर टेबल और लिस्ट तो हम किसी भी डाटा या कोई भी सैट ओफ डाटा अगर हमारे पास अवलेबल है त तो अगर हम चाहते हैं कि राम एक ही बार उस लिस्ट में आये तो हम रिमूव डूपलिकेट का यूज करते हुए डबल एंट्री को सिंगल एंट्री करते हुए एक एंट्री को डिलीट कर सकते हैं तो अभी हम देखते हैं कि वह हम कैसे कर सकते हैं तो हम यहाँ पर लिख र कि हम राम यह सुनीता किसी भी चीज को हम डिलीट कर सकते हैं तो हम यहां पर देख सकते हैं टेबल A में यहां पर सुनीता दो बार लिखा हुआ है तो हम रूमूब डुपलिकेट का यूज करते हुए सुनीता को एक ही एंट्री लेके आएंगे अपने टेबल A में तो अब हम यहां पर steps लिख रहे हैं कि उस चीज के steps कैसे होंगे जो हमें follow करने होंगे we will first select the column on which remove duplicates needs to check or apply then we will go to data tab and use and there we have the option of remove duplicate we will click on that तो हम यहां पर देख सकते हैं कैसे हम पहले data tab में गए है और उसके बाद हमने remove duplicate का option select किया और उसके बाद हमने remove duplicate पर click किया अपने table select करने के बाद कैसे हमारे data में से एक entry deduct होके remove हो गई तो हम अपने table में भी देख सकते हैं कि सुनीटा की अब हमारे पास single है सिर्फ एक सुनीटा का नाम दिखाई दे रहा है table A में तो हम यहां पर लिख रहे हैं here we can see after applying remove duplicate it has identified one duplicate entry and removed it तो हम यहां पर देख सकते हैं कि कैसे remove duplicate apply करते ही एक duplicate entry remove हो गई हमारे table A से और अब सुनीटा की सिर्फ सिंगल एक entry हमें reflect हो रही है this is very helpful to remove any duplicate value और identify if there are a last set of data कभी भी हमें बहुत सारे list of data अबलेबल हैं जिसको हमें manually remove करना बहुत है मुश्किल पड़ेगा तो हम remove duplicate का यूज करते हुए ऐसा कर सकते हैं तो hopefully आपको वीडियो पसंद आई होगी अगर वीडियो पसंद आई है तो आप हमारे चैनल को सब्ट्राइब कर सकते हैं और अपने दोस्तों से सेर कर सकते हैं बाइ